प्रिय छात्र छात्राओं, सुप्रभात। आज की कक्षा में मैं उपस्थित हूँ आप सबों के समक्ष व्याकरण अंतर्गत सर्वनाम के साथ। हमारा आज का विषय वस्तु है सर्वनाम। तो आइए सर्वप्रथम हम जानते हैं सर्वनाम को कि सर्वनाम किसे कहते हैं। संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्द को सर्वनाम कहते हैं, या फिर यूँ कहें कि संज्ञा के बदले प्रयोग किए जाने वाले शब्द को सर्वनाम कहते हैं। पता है, यदि सर्वनाम का प्रयोग भाषा में ना किया जाए तो भाषा की सुंदरता नष्ट हो जाती है। आइए अब जानते हैं हम सर्वनाम के भेद को कि सर्वनाम के कितने भेद होते हैं। सर्वनाम के छह भेद होते हैं जो इस प्रकार है: पुरुषवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, संबंधवाचक, प्रश्नवाचक और निजवाचक। आइए अब बारी बारी से जानते हैं हम सर्वनाम के भेदों को और उनकी परिभाषा को। तो सर्वप्रथम हम जानेंगे पुरुषवाचक सर्वनाम को। संख्या एक, पुरुषवाचक सर्वनाम। जो सर्वनाम बोलने वाले, सुनने वाले और किसी अन्य व्यक्ति के लिए प्रयोग में लाए जाते हैं उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे मैं, हम, तुम, तू, आप, वह, वे आदि। अब संख्या दो, निश्चयवाचक सर्वनाम। जो सर्वनाम किसी वस्तु की ओर संकेत करके उसका निश्चय कराए यानी निश्चितता का बोध कराए, उसे क्या कहते हैं? उसे निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे यह मेरा घर है, इसने गीत गाया था। आइए अब संख्या तीन, अनिश्चयवाचक सर्वनाम। जिस सर्वनाम शब्द के द्वारा किसी व्यक्ति, वस्तु या व्यक्ति का निश्चय ना हो, उसे क्या कहते हैं? उसे अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे जैसे में आप देख रहे हैं, कोई दरवाजा खटखटा रहा है, ये निश्चय नहीं हो पा रहा है कि कौन दरवाजा खटखटा रहा है, कोई खटखटा रहा है, तो कोई दरवाजा खटखटा रहा है। ठीक उसी प्रकार किसी ने आवाज लगाई, पानी में कुछ गिर गया है। आइए अब संख्या चार, संबंधवाचक सर्वनाम। जो सर्वनाम शब्द वाक्य में किसी दूसरे सर्वनाम से संबंध स्थापित कराए, उसे क्या कहते हैं? उसे संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे जो लिख रही है वह किसकी बेटी है।
जितना गुड़ डालोगे उतना ही मीठा होगा। यानी इसकी, उसकी, जितना, कितना, ये सभी क्या कर रहा है? वाक्य में संबंध स्थापित कर रहा है। आइए अब संख्या पाँच, प्रश्नवाचक सर्वनाम। जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग प्रश्न पूछने के लिए किया जाता है उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे अब देख रहे हैं, कौन दूध पिएगा, कौन, क्या, ये सभी क्या है? प्रश्नवाचक के अंतर्गत। तो जैसे कौन दूध पिएगा, क्या पिताजी आ गए? अब संख्या छह जो कि आखिरी है, निजवाचक सर्वनाम। जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग स्वयं के लिए किया जाता है उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें हम निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे मैं अपना काम स्वयं करूंगी, यानी खुद से करूंगी। वह अपने आप घर पहुंच जाएगा। ठीक है बच्चों, इस प्रकार आज की कक्षा में हमने पढ़ा सर्वनाम। धन्यवाद बच्चों।